Hello everyone, welcome to my YouTube channel. हम एम एस वर्ड कर रहे थे। इससे पिछली वीडियो में मैंने opening, closing, saving the document in M S Word ये सब बताया है। एम एस वर्ड के यूजेस बताए हैं। आज की वीडियो में हम एम एस वर्ड के बारे में कुछ ऐसी बातें करेंगे जो हर किसी को नहीं पता होती। जैसे जो हमारा एम एस वर्ड थर्टीन है, उसमें अगर हम डॉक्यूमेंट को किसी पुराने वर्जन के डॉक्यूमेंट को ओपन करें तो वो डॉक्यूमेंट कंपैटिबल मोड में ओपन होता है। तो ये हमारे बैक स्टेज व्यू में इन्फो में आ जाता है कि ये डॉक्यूमेंट जो भी था वो डॉक्यूमेंट पुराने वर्जन से कन्वर्ट करके आया है, जिसमें कुछ नए फीचर्स जो होंगे नए वर्जन के वो नहीं आते, बाकी फीचर्स को वो यूज़ करके फाइल को ओपन कर देता है। अगर हम किसी डॉक्यूमेंट को अगर क्लोज़ कर देते हैं बीच में ही तो उसके लिए एक बुकमार्क आइकन भी बन जाता है। हम उस फाइल को जब भी ओपन करेंगे तो वहाँ पर वेलकम बैक मैसेज आएगा, pick up where you left off. जितना आपने किया था वहीं से ही वो फाइल ओपन हो जाएगी, तो बुकमार्क हो जाएगा वहीं से पेज। ये भी हमारा एम एस वर्ड थर्टीन का फीचर है। इसके बाद आते हैं एडिटिंग डॉक्यूमेंट्स पे। एडिटिंग में हमारा आता है सेलेक्टिंग, डिलीटिंग, मूविंग, कॉपिंग। अगर हम किसी भी टेक्स्ट को सेलेक्ट करेंगे और उसके ऊपर कुछ भी ऑप्शंस अप्लाई करेंगे, that is called editing, formatting. How to select the document, we can say how to select the word और a sentence और a paragraph. If we double click anywhere in the word then we select that word. If we hold down the control key and click anywhere, then that whole sentence is selected. If we want to select a line, then we can click on the left side of the line. Left area जो लेफ्ट ब्लैंक एरिया होता है वहाँ पर हम जब कर्सर लेकर आते हैं तो एक एरो आता है, उस पर हम जब क्लिक करेंगे तो वो पूरी लाइन या पूरी रो सेलेक्ट हो जाएगी। अगर हमें कोई पैराग्राफ सेलेक्ट करना है तो उस पैराग्राफ में हम किसी भी जगह ट्रिपल क्लिक करेंगे तो वो पैराग्राफ सेलेक्ट हो जाएगा। और अगर हमें पूरा डॉक्यूमेंट सेलेक्ट करना है, it means हम कंट्रोल ए प्रेस कर सकते हैं या triple click on that selection area कर सकते हैं।
यहाँ पर टेक्स्ट को या पेज को या लाइन को सेलेक्ट करने के सारे मेथड्स बताए गए हैं, आप इसको अच्छे से रीड कर सकते हैं। इसके बाद हम आते हैं डिलीटिंग द टेक्स्ट. टेक्स्ट को डिलीट करने के लिए सिंपल हम उस टेक्स्ट को सेलेक्ट करेंगे, उसके बाद डिलीट की प्रेस कर देंगे तो वो टेक्स्ट हमारा डिलीट हो जाएगा। हम बैक स्पेस प्रेस करके भी रख सकते हैं। अगर हम किसी लाइन के एंड पे क्लिक करें, वो लाइन डिलीट करनी है तो हम बैक स्पेस से भी उस लाइन को डिलीट कर सकते हैं या उस पैराग्राफ को डिलीट कर सकते हैं। दोनों तरह से कर सकते हैं, डिलीट की प्रेस करके भी और बैक स्पेस की प्रेस करके भी। इसके बाद आ जाते हैं मूविंग टेक्स्ट पे। मूविंग टेक्स्ट और कॉपिंग टेक्स्ट। मूविंग टेक्स्ट का मतलब होता है एक जगह से टेक्स्ट को उठा के दूसरी जगह ले जाना, मूव कर देना। कॉपी टेक्स्ट का मतलब होता है कि we need same text more than one time, तो उसको हम चाहे हम कॉपी करें या कट करें, हमें टेक्स्ट को पेस्ट करना होगा दूसरी जगह। अगर हम कट करके पेस्ट करते हैं दैट इज़ कॉल्ड मूविंग, क्योंकि हम एक जगह से उठा के दूसरी जगह ले जाते हैं। कॉपी मीन्स हम एक जगह जहाँ से उठा रहे हैं वो टेक्स्ट वो उस जगह भी है और दूसरी जगह हम उसको पेस्ट कर रहे हैं। तो कट पेस्ट और कॉपी पेस्ट जनरली हमारे पास ये ऑप्शंस होते हैं। कट पेस्ट हम मूविंग के लिए यूज़ करते हैं, कॉपी पेस्ट हम कॉपिंग के लिए यूज़ करते हैं। आई थिंक आप ये पॉइंट्स रीड कर सकते हैं सारे। होम टैब में क्लिपबोर्ड ग्रुप के अंदर हमारा ये ऑप्शंस आते हैं। कट करने के लिए कंट्रोल एक्स, कॉपी के लिए कंट्रोल सी और पेस्ट के लिए कंट्रोल वी प्रेस करते हैं हम। टेक्स्ट को पहले कॉपी या कट करेंगे, उसके बाद उस टेक्स्ट को पेस्ट करेंगे where we want to paste. इसके बाद आ जाते हैं undoing and redoing changes. In case हमने कुछ ऐसा कॉपी पेस्ट किया या कुछ भी ऐसा टेक्स्ट लिखा जो हमें नहीं चाहिए था, हमें वन स्टेप बैक जाना है, तो अगर हमें one by one step back जाना है तो हम अंडू करते हैं। अंडू के लिए शॉर्टकट की होती है कंट्रोल जेड, और ये क्विक एक्सेस टूल बार में डायरेक्टली भी आपको शो हो जाएगा। ये आइकन भी गिवन है। रीडू के लिए इट मीन्स हमें वन स्टेप फॉरवर्ड जाना है तो हम रीडू करते हैं और उसके लिए शॉर्टकट की होती है कंट्रोल वाई। इसके बाद आ जाते हैं फॉर्मेटिंग डॉक्यूमेंट्स पे। Formatting documents means we can change the font, font size, font colour, font style and effects.
These all options are in font group, that is in home tab. हमारे रिबन में जो होम टैब होती है उसके अंदर फॉन्ट ग्रुप में फॉर्मेटिंग के सारे ऑप्शंस होते हैं, जैसे bold, italic, underline, strike through, text को बोल्ड करना, इटैलिक करना, अंडरलाइन करना, या उसके टेक्स्ट के साइज़ को चेंज करना, स्टाइल को चेंज करना, ये सारा कुछ। तो अब यहाँ पर टेक्स्ट के साइज़ को, स्टाइल को कैसे चेंज करते हैं वो सब बताया हुआ है। You can read from here. उसके लिए स्टेप्स यहाँ पर गिवन है। थ्योरी पेपर के अकॉर्डिंग यहाँ पर स्टेप्स दिए हुए हैं, तो आप थ्योरी पेपर के अकॉर्डिंग यहाँ से पढ़ सकते हैं। आगे बताया हुआ है फॉन्ट कलर और हाईलाइट टेक्स्ट कैसे कर सकते हैं हम, उसके लिए सारे स्टेप्स यहाँ पर गिवन हैं। थ्योरी क्वेश्चन पेपर को सॉल्व करने के लिए आपको इस तरह की बुक की नीड होती है जिसमें सब कुछ क्लियरली स्टेप वाइज लिखा हो। तो ये बुक बहुत अच्छी लगी मुझे, इसलिए मैं इस बुक से आपको करवा रही हूँ। आगे सारा कुछ दिया हुआ है, apply font style and effects. यहाँ पर टेबल की फॉर्म में सबके नेम गिवन है और उनके रिलेटेड जो भी उनके एग्जाम्पल्स हैं या उनके डिस्क्रिप्शन सब कुछ दिया हुआ है यहाँ पर। यहाँ से सिर्फ रीड करने का है ये, यहाँ से आप रीड कर सकते हैं। सारे आइकन्स का मीनिंग यहाँ पर गिवन है। ये सारे ऑप्शंस हमारे फॉन्ट ग्रुप के अंदर आते हैं। इसके बाद अगर हमें क्लियर फॉर्मेटिंग करनी हो, इन केस हमने कोई फॉर्मेटिंग लगाई है किसी टेक्स्ट के ऊपर, वो फॉर्मेटिंग अगर हमें ठीक नहीं लग रही या हम उसको रिमूव करना चाह रहे हैं, तो उसके लिए भी यहाँ पर एक क्लियर ऑल फॉर्मेटिंग का ऑप्शन होता है होम टैब में ही फॉन्ट ग्रुप के अंदर। तो क्लियर ऑल फॉर्मेटिंग बटन पे क्लिक करते हैं तो जो बेसिक फॉन्ट होता है टेक्स्ट का या बेसिक साइज़ होता है वही आ जाता है। सारी फॉर्मेटिंग जो हमने अप्लाई की थी वो सारी हट जाती है। उसके बाद कॉपिंग फॉर्मेटिंग के लिए हमारे पास एक ऑप्शन होता है फॉर्मेट पेंटर, जिसका ये आइकन भी आप देख रहे हैं। ये भी होम टैब में ही क्लिपबोर्ड ग्रुप के अंदर होता है। जो भी फॉर्मेटिंग कहीं से भी किसी डॉक्यूमेंट से हमें पसंद आती है, हम उसको सेलेक्ट करके फॉर्मेट पेंटर से कॉपी कर लेते हैं। वो फॉर्मेटिंग हम किसी भी डॉक्यूमेंट में अप्लाई कर सकते हैं, तो वो सेम फॉर्मेटिंग अप्लाई हो जाती है दूसरी जगह।
इसके बाद पैराग्राफ फॉर्मेटिंग आ जाती है। पैराग्राफ फॉर्मेटिंग भी सेम है। होम टैब में एक नया ग्रुप है पैराग्राफ के लिए, उसमें अलाइनमेंट के ऑप्शन आ जाते हैं, शो हाइड के ऑप्शन आ जाते हैं, कुछ ऑप्शंस ऐड हो गए हैं। अलाइनमेंट बहुत इंपॉर्टेंट होती है फिर किसी भी पैराग्राफ की, लेफ़्ट अलाइन और राइट अलाइन और सेंटर्ड और जस्टिफाई, ये चार तरह से अलाइनमेंट होती है। एक पैराग्राफ सेटिंग में होती है पैराग्राफ स्पेसिंग, जिसमें हम पैराग्राफ में में लाइंस के बीच का स्पेस मैनेज कर सकते हैं। तो उसके लिए भी यहाँ पर स्टेप्स गिवन है। आप one, one point one five, one point five and so on आप लाइन स्पेसिंग सेट कर सकते हैं जैसी आपकी डॉक्यूमेंट की रिक्वायरमेंट होती है। तो ये यहाँ पर गिवन है। इसके बाद आ जाता है पैराग्राफ इंडेंटेशन। इंडेंटेशन हमारी या तो हम इंक्रीज़ कर सकते हैं या डिक्रीज़ कर सकते हैं। आपने देखा होगा कोई पैराग्राफ कई बार स्टार्टिंग में कुछ स्पेस लेके स्टार्ट होता है, तो वो हम उसको इंडेंट सेट करके ही सेट करते हैं पैराग्राफ को। तो ये भी हमारा एक इंपॉर्टेंट फीचर है पैराग्राफ इंडेंटेशन। उसके लिए भी यहाँ पर स्टेप्स दिए हुए हैं और यहाँ दिखाया हुआ भी है डायग्राम के थ्रू, जिसमें लाइन की इंडेंट कैसे सेट होती है ये बताया हुआ है। क्लिक करेंगे हम इस आइकन के ऊपर और उसको ड्रैग करेंगे आगे पीछे तो वो हमारी इंडेंट सेट हो जाएगी फर्स्ट लाइन की। बाकी लाइन जैसे हमने अलाइनमेंट रखी होगी उसके अकॉर्डिंग सेट हो जाएंगी। इसके बाद एडिंग बॉर्डर एंड शेडिंग, ये भी होम टैब में पैराग्राफ ग्रुप के अंदर आता है। बॉर्डर एंड शेडिंग, जो भी टेक्स्ट हमने या पैराग्राफ हमने सेलेक्ट किया होगा उसको हम बॉर्डर दे सकते हैं, उसके बैकग्राउंड को चेंज कर सकते हैं। शेडिंग पे क्लिक करके हम डिफरेंट टाइप की थीम कलर्स लगा सकते हैं। तो ये उसका डायग्राम है, आप यहाँ पर मल्टीपल कलर्स देख सकते हैं। किसी भी तरह का बॉर्डर लगा सकते हैं लेफ़्ट साइड में और राइट साइड में हम कलर भी कोई भी चूज़ कर सकते हैं। तो ये दोनों डायग्राम से आप बॉर्डर एंड शेडिंग अप्लाई कर सकते हैं। इसके बाद आ जाता है क्रिएटिंग बुलेट एंड नंबर्स। अगर हमें जो भी हमने लाइंस लिखी हैं उनके आगे नंबर्स लगाने हैं या बुलेट्स लगाने हैं, मतलब कोई भी शेप्स लगानी है, तो हम बुलेट एंड नंबर का यूज़ करते हैं। तो ये डिफरेंट टाइप के बुलेट्स यहाँ पर लेफ़्ट साइड में लेफ़्ट डायग्राम में दिखा रखे हैं और राइट साइड में नंबर्स दिए हुए हैं। तो आप डायग्राम देख सकते हैं, यहाँ पर स्टेप्स भी गिवन है, सबका आइकन बना के बताया हुआ है। तो you can read from here.
इसके बाद ये हमारा एक तरह से होम टैब के सारे ऑप्शंस हैं, तो ये सारा। इसके बाद आ जाती है multi level list. Multi level list में आपने देखा होगा कि कई बार जैसे नंबर्स लिखे होते हैं वन, उसका कोई फर्दर पार्ट होता है, तो वन का ए बी सी, जब हम मल्टीपल लिखते हैं तो उसको हम मल्टी लेवल लिस्ट बोलते हैं। जब हम किसी मेन पॉइंट के अंदर फर्दर पॉइंट्स लिखते हैं। मल्टी लेवल लिस्ट भी है, तो हम इसके थ्रू हम फर्दर पार्ट्स भी बना सकते हैं किसी भी नंबर के। इसके बाद आ जाता है अप्लाइंग स्टाइल्स, मतलब हम अपनी डॉक्यूमेंट पे डिफरेंट टाइप के स्टाइल्स अप्लाई कर सकते हैं। वो हमारे होम टैब में स्टाइल ग्रुप के अंदर आते हैं। यहाँ इसका डायग्राम भी गिवन है। तो ये हमारा अप्लाई स्टाइल्स है। इसके लिए भी यहाँ पर सारी थ्योरी गिवन है, स्टेप वाइज सारा कुछ स्टेप्स में दिया हुआ है। होम टैब में स्टाइल ग्रुप में लास्ट में कॉर्नर पे एक डायलॉग बॉक्स लॉन्चर होता है, उसको क्लिक करते हैं तो फर्दर ओपन हो जाती है प्रोग्राम विंडो और वहाँ से हम स्टाइल्स देख सकते हैं। वहाँ से हम हेडिंग्स को फॉर्मेट कर सकते हैं। नेक्स्ट आ जाता है प्रीव्यूइंग एंड प्रिंटिंग डॉक्यूमेंट। जब हमें कोई भी डॉक्यूमेंट प्रिंट करना होता है तो हम फाइल पे क्लिक करके बैक स्टेज व्यू में जाते हैं, वहाँ पर प्रिंट का ऑप्शन आता है जिस पे हम क्लिक करते हैं तो पहले हमें प्रिंट प्रीव्यू नज़र आता है, जिसमें हमारा जो पेज प्रिंट होके आएगा वो सारा कुछ दिखाई देगा और प्रिंटिंग की सेटिंग भी यहाँ पर नज़र आएंगी। हम वो सेटिंग अपने अकॉर्डिंग कर सकते हैं और उसके बाद प्रिंट की कमांड दे सकते हैं। तो ये हमारा इस पूरे चैप्टर में था। इसमें हमने पूरा होम टैब पढ़ा, उसके सारे ऑप्शंस हमने देखे। आज की वीडियो में इतना ही। आई थिंक आपको ये सब समझ आया होगा। नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं नेक्स्ट चैप्टर के साथ। तब तक के लिए thank you. Please like, share and subscribe the channel.